Hi guys, all and help and trick channel पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में आप लोगों को मैं जो लोन एप्लीकेशंस का review दूंगा, इस एप्लीकेशंस का नेम है आइडियल लोन। तो गाइस, Ideal loan applications का डाउनलोडिंग है हंड्रेड के प्लस और रेटिंग है फोर पॉइंट सेवन। तो गाइस, Ideal loan applications पे लोन अप्लाई करने से पहले आप लोगों को जानना ज़रूरी है कि आइडियल लोन एप्लीकेशन रियल है या फेक है और ये एप्लीकेशन सच में लोन प्रोवाइड करता है कि नहीं या लोन के नाम लोगों के साथ फ्रॉड करता है। तो गाइस, ज़रूर वीडियो को आप लोग इन तक देखिएगा। इस वीडियो में आप लोगों को मैं आइडियल लोन एप्लीकेशंस का लोन प्रोसेस लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। और गाइस, अगर कोई चैनल पर नए विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिलता रहे। तो गाइस, चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस, आइडियल लोन एप्लीकेशंस को ओपन करने के टाइम पहला इंटरफेस आएगा लॉगिन का। लॉगिन करने के बाद स्टेप का इंटरफेस आ जाएगा, you are eligible loan up to twenty thousand. तो ये पे लोन अमाउंट और टेन वर्ड सिलेक्ट करना होगा। तो मैं जो ये पे लोन अमाउंट सिलेक्ट किया ट्वेंटी थाउजेंड ट्वेल्व मंथ के लिए, ठीक है। तो नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन से कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आ जाएगा बेसिक इन्फॉर्मेशन, वर्क इन्फॉर्मेशन और लास्ट में आएगा बैंक इन्फॉर्मेशन। तो सारी डिटेल्स फिल करने के बाद स्टेप का इंटरफेस आ जाएगा क्वालिफाई लोन क्वालिफिकेशन। तो ये पे थोड़ा सा वेट करने के बाद स्टेप का इंटरफेस आ जाएगा क्रेडिट इवैल्यूएशन फी थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन। तो ये पे ये कहा जाता है कि अगर कोई आइडियल लोन एप्लीकेशंस की तरफ से ट्वेंटी थाउजेंड लोन लेना चाहते हैं तो पहले एक क्रेडिट इवैल्यूएशन फ़ी पे करना होगा थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो नीचे पे नाउ का ऑप्शन से पे नाउ पे क्लिक करने के बाद आ जाएगा पेमेंट का ऑप्शन। तो ये पे काफ़ी सारे पेमेंट मेथड दिखने को मिल जाएगा, wallet, MobiKwik, card, UPI, net banking, wallet, pay later. तो कोई भी पेमेंट का ऑप्शन चूज़ करके अगर आप लोग आइडियल लोन एप्लीकेशंस की तरफ से ट्वेंटी थाउजेंड लोन पाने के लिए पहले three hundred ninety nine rupees credit evaluation fee pay कर देते हैं तो आगे जाके आइडियल लोन एप्लीकेशंस की तरफ से आप लोगों को लोन नहीं मिलेगा। आइडियल लोन एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन लोन प्रोवाइड नहीं करता है, सिर्फ लोगों को लोन देने के नाम पे लोगों से क्रेडिट इवैल्यूएशन फ़ी ले लेता है और आगे जाके लोन प्रोवाइड नहीं करता है। तो गाइस, आइडियल लोन एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले क्रेडिट इवैल्यूएशन फ़ी पे ना करें। तो गाइस, अभी आप लोगों को मैं आइडियल लोन एप्लीकेशंस का review दिखाऊंगा। review देखने के बाद आप लोगों को पता चल जाएगा कि आइडियल लोन एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है। तो पहला review देख सकते हैं पैथेटिक एक्सपीरियंस, और इन्होंने इस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए three hundred ninety nine rupees pay कर चुका है, बट आगे जाके आइडियल लोन एप्लीकेशंस की तरफ से लोन नहीं मिला है। नीचे और review पे ये कहा गया है कि इट्स रियली बैड ऐप और इन्होंने भी इस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए three hundred ninety nine rupees pay कर चुका है, बट आगे जाके आइडियल लोन एप्लीकेशंस की तरफ से लोन नहीं मिला है। नीचे और review पे ये कहा गया कि स्कैम, और इन्होंने भी इस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए three hundred ninety nine rupees pay कर चुका है, बट आगे जाके आइडियल लोन एप्लीकेशंस की तरफ से लोन नहीं मिला है। नीचे और एक बंदा review दिया कि it's a very fraud app और इन्होंने भी इस एप्लीकेशंस पे लोन के लिए three hundred ninety nine rupees pay कर चुका है, बट आगे जाके आइडियल लोन एप्लीकेशंस की तरफ से लोन नहीं मिला है। तो गाइस, आइडियल लोन एप्लीकेशंस के बारे में क्रिटिकल पे काफ़ी सारे नेगेटिव review देखने को मिल जाएगा और हर एक review पे ये कहा गया है कि आइडियल लोन एप्लीकेशन एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और ये एप्लीकेशन लोन प्रोवाइड नहीं करता है, सिर्फ लोगों को लोन देने के नाम पे लोगों से क्रेडिट इवैल्यूएशन फ़ी ले लेता है और आगे जाके लोन प्रोवाइड नहीं करता है।
तो गाइस Ideal loan application एक फ्रॉड एप्लीकेशन है और आप लोग इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई ना करें और लोन के लिए पहले क्रेडिट इवैल्यूएशन फ़ी पे ना करें। तो गाइस यही था आज का एक छोटा सा जानकारी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप लोग अपना ख्याल रखना। जय हिंद, वंदे मातरम।